Hello guys, welcome back to Mister Smart Technical. आज से नौ दस महीने पहले अमेजोन की तरफ से एक न्यूज़ निकल के आया कि अमेजोन भी एफडी और mutual fund का ऑप्शन यहाँ पे लेके आएगा, जिसमें आप एफडी करके कुछ यहाँ पे इंटरेस्ट अर्न कर सकते हो, साथ ही में mutual fund में भी इन्वेस्ट कर सकते हो। फाइनली आज से पाँच छः दिन पहले अमेजोन के अंदर एफडी और mutual fund का यहाँ पे ऑप्शन आ चुका है, साथ ही में दो सौ रुपये का आपको यहाँ पे कैशबैक भी मिलने वाला है। तो आज की इस वीडियो में कंप्लीट इस फीचर के बारे में बताने वाला हूँ, कहाँ पे आपको ये फीचर मिलेगा, किस तरह ये फीचर वर्क करता है, साथ ही में दो सौ रुपये का कैशबैक आपको कैसे मिलेगा। तो वीडियो को बिल्कुल मिस मत करना, एंड तक देखना। साथ ही में इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इस चैनल पे आपको टेक न्यूज़, कैशबैक ऑफर और बैंकिंग से जुड़े वीडियोस मिलते रहते हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे जरूर से प्रेस करना, ताकि जब भी कोई नया वीडियो आए आपको नोटिफिकेशन मिल सके। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, कंप्लीट यहाँ पे जान लेते हैं। सो गाइज, मैंने अमेजोन की ऐप को ओपन कर लिया है, तो हमारे सामने ऐसा कुछ इंटरफेस है। सबसे पहले आपको प्ले स्टोर में जाके ऐप को लेटेस्ट वर्जन में अपडेट कर लेना है, ताकि जो F D and mutual fund वाला ऑप्शन है वो आपके अकाउंट में भी आ जाए। साथ ही में यहाँ पे ऊपर आप देख सकते हो अमेजोन में फ्रेश वाला ऑफर चल रखा है, जिसमें दो सौ रुपये का फ्लैट कैशबैक मिलता है। इसके रिलेटेड मैं बहुत सारे अपडेट, बहुत सारे अमेजोन फ्लिपकार्ट की डील अपने Telegram चैनल में शेयर करता हूं, तो आपने ज्वाइन नहीं किया है तो कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन बॉक्स और चैनल के अबाउट में आपको लिंक मिल जाएगी। यहाँ पे बहुत सारे यूजफुल प्रोडक्ट जो कि हम अपने घर में भी मंगवाते हैं, ग्रोसरी वगैरह, तो उनमें भी अगर आप दो सौ रुपये का कैशबैक माइनस करोगे तो बहुत सस्ते में प्रोडक्ट यहाँ पे आ जाते हैं, तो आप ऑर्डर कर सकते हो। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा टेलीग्राम का, वहाँ पर सस्ते सस्ते डील आपको मिल जाते हैं। तो सबसे पहले हम अमेजोन पे वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं, ताकि F D and mutual fund वाला ऑप्शन हमें यहाँ पे देखने को मिल जाए। तो सबसे पहले हमें थोड़ा सा नीचे चलना है और यहाँ पे एक चीज़ और यहाँ पे बता दूं, अमेजोन का जो Amazon pay I C I C I credit card है वो बहुत सारे यूजर्स को विथआउट इनकम प्रूफ मिल रहा है। तो अगर आपने भी अभी तक चेक नहीं किया तो इसके ऊपर ऑलरेडी मैंने एक वीडियो बना रखा है, साइड में आपको थंबनेल दिख रहा होगा, इस वाले वीडियो को एंड तक देख लेना। विथआउट इनकम आपको Amazon pay I C I C I credit card मिल रहा है, तो क्यों ना आपके पास भी क्रेडिट कार्ड हो जाए। तो साइड वाले वीडियो को जरूर से देख लेना, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो अब थोड़ा सा हम नीचे चलते हैं, तो यहाँ पे आप आओगे इंश्योर एंड इन्वेस्ट वाला ऑप्शन मिल जाएगा। बुक टिकट्स वाले ऑप्शन के ऊपर आप देख सकते हो, यहाँ पे एंड में आप देखोगे तो F D and mutual funds वाला ऑप्शन दिख रखा है, तो इस पर क्लिक करते हैं। अगर आपके अकाउंट में ये शो नहीं कर रखा तो सबसे पहले अमेजोन की ऐप को लेटेस्ट वर्जन में अपडेट कर लेना, फिर भी नहीं दिखता है तो थोड़ा सा वेट कर लो, सभी अकाउंट में ये शो कर जाएगा। तो इस प्रकार का इंटरफेस हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है। सबसे पहले यहाँ पे दिखा रखा है welcome start your wealth account setup. अगर आपने वेल्थ अकाउंट सेटअप अभी तक नहीं किया तो इस पर क्लिक करके कर सकते हो। अगर आपको यहाँ पे इन्वेस्ट करना है, एफ डी करना है। और अमेजोन ने इसका मतलब जो टाई अप है वो कुबेरा के साथ किया है। जो आप एफ डी वगैरह करोगे तो कुबेरा के पास यहाँ पे सेफ होगा। बाकी जहाँ पे अमेजोन की बात आती है तो बिल्कुल सौ परसेंट यहाँ पे सेफ है, आपके एक रुपये भी यहाँ पे किसी रिस्क में नहीं जाएंगे। अब यहाँ पे आप देख सकते हो बहुत सारी फिक्स्ड डिपॉजिट दिखा रखी है जो कि अलग अलग बैंकों के साथ यहाँ पे दिखा रखी है, जिसमें किसी में ज़्यादा इंटरेस्ट है, किसी में कम इंटरेस्ट रेट यहाँ पे दिखा रखी है। तो बजाज फाइनेंस का आप देख सकते हो सात पॉइंट पचास परसेंट यहाँ पे दिखा रखा है पर एनम। नीचे यहाँ पे बजाज फाइनेंस का एक और है तीन तीन साल का, जिसमें सात पॉइंट चालीस परसेंट दिखा रखा है। फिर एक्सिस बैंक का है पाँच पॉइंट पचहत्तर परसेंट दिखा रखा है, जो कि पाँच साल के लिए अगर आप करते हो तो इस तरह यहाँ पे आप देख सकते हो। व्यू ऑल फिक्स्ड डिपॉजिट पे क्लिक करके भी देख सकते हो। बाकी किसी फिक्स्ड डिपॉजिट के बारे में आपको जानना है तो उस पर क्लिक करोगे तो इसके बारे में आप यहाँ से भी देख सकते हो। जो कि मिनिमम एफ डी आप पाँच हज़ार की कर सकते हो। जो अलग अलग यहाँ पे फाइनेंस या बैंक दिखा रखे हैं जिनमें आप एफ डी करने वाले हो तो सभी का क्राइटेरिया अलग अलग हो सकता है। और यहाँ पे स्टार्ट एफ डी पे करोगे तो पहले आपको वेल्थ अकाउंट क्रिएट करना होगा, बाद में आप एफ डी कर सकते हो। साथ ही में यहाँ पे लिमिटेड टाइम ऑफर चल रखा है, अगर आप फर्स्ट अपना फिक्स्ड डिपॉजिट करते हो वो भी एक्सिस बैंक के साथ तो आपको दो सौ रुपये के रिवार्ड यहाँ पे मिलने वाले हैं। इसी के साथ अगर आप mutual fund में भी इन्वेस्ट करना चाहते हो तो आप नीचे mutual fund भी चेक कर सकते हो, आप इनमें भी इन्वेस्ट कर सकते हो। तो आपको अमेजोन का ये नया फीचर कैसा लगा? क्या बैंक में एफ डी करते हैं या फिर यहाँ पे एफ डी करते हैं तो कोई यहाँ पे इंटरेस्ट रेट में डिफरेंस है क्या? बैंक वाला भी मेरे हिसाब से सेम सा ही यहाँ पे पड़ता है, बाकी अमेजोन वाला भी यहाँ पे सेम ही है। बजाज फाइनेंस का थोड़ा सा हाई रेट दिखा रखा है। बाकी आप कमेंट करके बता देना कि आपको बेटर कौन सा लगता है। तो इस वीडियो में इतना ही, उम्मीद करता हूँ आज का वीडियो आपको हेल्पफुल लगा होगा। वीडियो हेल्पफुल लगा तो लाइक करना, साथ ही में अगर आपको कुछ पूछना है तो आप कमेंट कर सकते हो। और अगर आपको किसी वीडियो के रिलेटेड या फिर कोई आपको इश्यू है तो आप मेरे को इंस्टाग्राम पे पूछ सकते हो। और नए नए ऑफर से जुड़े रहने के लिए आप हमारे Telegram channel को ज्वाइन कर सकते हो। दोनों का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स और चैनल के अबाउट मिल जाएगा। और अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर से कर लेना, क्योंकि इस चैनल पे आपको टेक न्यूज़, कैशबैक ऑफर और बैंकिंग से जुड़े वीडियोस मिलते रहेंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे जरूर से प्रेस करना, ताकि जब भी कोई नया वीडियो आए आपको नोटिफिकेशन मिल सके। इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।